दोस्तो आज का वीडियो में हम लोग बात करेंगे How to know original display और duplicate display देखें दोस्तो मैं आपको दो display दिखाता हूँ ए टूटा हुआ है लेकिन आपको दिखाता हूँ आप इसका सामझे देखके पता सकते हो कि कौन सा original है और कौन सा duplicate है नहीं पता सकते हैं आप डिस्पले का brightness देखके पता सकते हो नहीं पता सकते हैं क्यूंकि आप एक technician नहीं हो आप एक साधारा नीज़र हो 99% साधारा नीज़र इसी चकर में फच जाता है और आप जो अपना मुबाइल का display duplicate display लगा के लेके आजाते हो original display के लेका में और उसमें क्या होता है आपका mobile अगर एक बार भी हाथ से गिर गया तो आपका display चूप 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 जाता है तो आज हम उसी के उपर बात करेंगे कि कैसे आप जानोगे कि original display कौन सा है और duplicate display कौन सा है अगर आपका कोई भी mobile तूटा है और आप चाते हो कि आपका mobile में original display ही लगाना है तो ये वीडियो देख लो अगर आपका टूटा भी नहीं है तो ये वीडियो ज़रूर देख लो और एकदम स्कीब मत करना देख लो आपको समझ में आजाएगा original अग डबली के display में क्या difference है मोबाइल के बारे में अच्छा चावड़ा को इस चैनल में मिलता रहा है तो चले इस वीडियो को रिटाट करता है देखें दोस्तों मैंने पास इधर दो डिस्प्ले है एक original है और duplicate है देखो सामने से आप कभी भी पता नहीं कर सकते हो कि original क्या है अगर आपका मोबाइल का डिस्प्ले लग चुका है तब भी आप कुछ डिपिलेंट्स नहीं पता कर सकते हो उसमें original लगा है फास्ट पपी लगा है या duplicate लगा है अगर आप अपना मोबाइल का डिस्प्ले टूट चुका है और आप जा रहे हो किसी भी रिपियारिंग सॉप में original डिस्प्ले लगा है तो ये वीडियो पूरा देखो अगर सर्विस सेंटर में लेके जाए हो तो कुछ भी देखना का जोरोत नहीं है सर्विस सेंटर में आपको 100% original ही मिलेगा लेकिन अगर कहीं पे बाहर में चा रहे हो और बोल्ड़ा कम पैसा में original लगा देगा तो ये वीडियो देखके जाए तब आपको समझ में आएगा कि original और duplicate डिस्प्ले में क्या difference है देखें दोस्तों एक original है एक duplicate है लेकिन आपको पता चलेगा पीछे से देखें एक original डिस्प्ले में और एक duplicate डिस्प्ले में difference है रहता है आपको duplicate डिस्प्ले में पीछे में बहुत सरा कुछ लिखा हुआ होता है उसका company का नाम कॉनसा date में यह हुआ था serial number दुनिया भर की चीज़े लिखा रहता है और यह जो flag से यह जैसे लगा हुआ है ऐसे लगा रहता है ठीके लेकिन एक original डिस्प्ले में इधर कुछ भी लिखा नहीं और कुछ भी आपको देखने नहीं मिलेगा और एक चीज़ सामने से आपका original डिस्प्ले में कुछ भी लिखा हुआ नहीं रहेगा लेकिन duplicate display में आपको बहुत सारा company का नाम लिखा रहेगा 100% original 100% diamond quality 100% मतलब जो भी है जो लिख सकते हैं वो लोग लिखेगा ठीक है लेकिन original में कुछ भी लिखा नहीं रहेगा मतलब आगे भी नहीं रहेगा और पीछे भी नहीं रहेगा यह 100% है और एक ची अगर आप body के साथ original लेना चाहते हो मतलब body के साथ एक आता है तो वो 99% cases में duplicate भी चिपा के मतलब चिपका के देते हैं आपको पता नहीं चलेगा तो जिस भी body को आप लेते हो original गोल के उसमें सब कुछ fitting रहना चाहिए A to Z मतलब उसका my speaker original में लगा हुआ आता है डुब्लीकेट में नहीं लगा हुआ आता है तो आप अच्छा से समझ लो अगर आप नॉर्माली किसी दुकान में जा रहे हो दुब्लीकेट डिस्प्ले या तो ओरिजनल डिस्प्ले लगाने तो यह चीज़ आप ध्यान रखना है मतलब है कि गवार से गवार आपमी यह चीज़ देखके समझ जाएगा कि original कौन सा है डुब्लीकेट कौन सा है यह देख लिया उसमें कुछ भी लिखा नहीं रहेगा और अगर गूगल लेंग से निकलके यह बारकूर्ट स्कान करोगे तब भी उसमें इंक्रमेंसरी निकलेगा कौन सा मोडल है कौन सा तारीक में मैनेटर्ट चुल है सब कुछ डिटियल से निकलेगा और देखिए इसका दोनों का दिखा रहा हो देखे डिफिरेंट क्या यह एक ऐसे पेकिंग हुआ है यह कैसे देखें लगा हुआ है और डुब्लिकेट कैसे लगा हुआ है यह आपको समझ में आ जाएगा और इस वीडियो को जाता से जधा आप दोस्तों के साइया करना और अगर आपको वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यावाद जाहिए झाल